Hey everyone, welcome to Glam Up. Alisha Parveen जो इतनी यंग एज में Colors tv के इतने बड़े शो में लीड रोल पाने में कामयाब रही है, उनकी ये जर्नी छोटी सी नहीं रही बल्कि इसके पीछे बहुत सालों की मेहनत है। हमें अक्सर लगता है कि वाओ, ये एक्टर कितनी यंग एज में आज कहाँ पहुंच गया और ये कितना लकी है, पर उसके पीछे की जर्नी कोई नहीं जानता। तो अलीशा की ये लाइफ स्टोरी आप एंड तक जरूर देखें कि कैसे उन्होंने इतनी यंग एज में इतना कुछ अचीव कर लिया। साथ ही यदि आप मेरे चैनल पर नए आए हैं या मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप मेरे इस चैनल को पहले सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आगे आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। Alisha Parveen का जन्म 4 जुलाई 1998 को कोलकाता वेस्ट बंगाल में हुआ था, पर उनकी पढ़ाई और अपब्रिंगिंग दिल्ली में हुई। वैसे उनका पूरा नाम अलीशा परवीन खान है और वो इस्लाम रिलीजन फॉलो करती है। उनके फादर का नाम एम ए सुभान है और माँ का नाम रीना बेगम। पेरेंट्स के अलावा उनका एक छोटा भाई भी है। उन्होंने अपनी स्टार्टिंग की एजुकेशन दिल्ली से कंप्लीट की और उसके बाद हायर क्लासेस मुंबई के ऑक्सिलियम कॉन्वेंट हाई स्कूल से। बाद में उन्होंने कॉमर्स में ग्रेजुएशन के लिए मुंबई के एम एम के college of commerce and economics में एडमिशन ले लिया। अलीशा की माँ का सपना था कि उनकी बेटी एक एक्टर बने। वो हमेशा से चाहती थी कि उनकी बेटी का बड़ा नाम हो, इसलिए उन्होंने अलीशा के लिए एक्टिंग करियर चूज किया। और जब अलीशा केवल 10 साल की थी तभी से उनकी माँ उन्हें ऑडिशंस और इवेंट्स में ले जाने लगी। साथ ही उन्होंने अलीशा को थिएटर भी ज्वाइन करवाया। पहले तो अलीशा एक्टिंग एक गेम समझकर करती थी, पर फिर अपनी माँ की इसी मेहनत की वजह से अलीशा को एक्टिंग और थिएटर से प्यार ही हो गया और लगातार ऑडिशंस देने और एक्टिंग फील्ड में करियर बनाने के लिए वो स्कूल डेज से ही मुंबई शिफ्ट हो गई। उन्हें साल 2015 में तलवार मूवी में श्रुति टंडन के रोल से डेब्यू करने का मौका मिला था, जिसके बाद वो साल 2016 में मात्र मूवी में टिया चौहान के रोल में देखी गई। ये दोनों ही फिल्म्स उनके मूवी डेब्यू रहे। इस टाइम अलीशा ट्वेल्थ क्लास में थी और मूवी प्रमोशंस में एग्जाम्स की वजह से हिस्सा नहीं बन सकी और ना ही उन्हें उस टाइम इसकी कुछ नॉलेज हुआ करती थी और उनका फोकस बस शूटिंग से घर और घर से स्कूल जाने पर हुआ करता था। इसी साल 2016 में उन्होंने उड़ीसा में लिटिल मिस इंडिया पेजेंट में हिस्सा लिया था, जहां उन्हें लिटिल मिस मोनालिसा का टाइटल मिला और वो टॉप 10 फाइनलिस्ट में रही। बात करें उनके टेलीविजन डेब्यू की तो उन्होंने साल 2015 में इंडिया न्यूज के मास्टरमाइंड शो से अपना टीवी डेब्यू किया था और उसके बाद वो gathbandhan, qurbaan hua, प्यार तूने क्या किया और मुस्कुराने की वजह तुम हो जैसे शोज में देखी गई। साल 2019 का gathbandhan शो अलीशा की लाइफ का पहला ऐसा ब्रेक था जिसने उन्हें थोड़ी रिकॉग्निशन दिला दी थी। इसमें वो प्रीति पारिक के रोल में देखी गई थी। साल 2018 में उनका एक माँ नाम का म्यूजिक वीडियो भी रिलीज हो चुका है, पर अलीशा को अब तक किसी लीड रोल में कास्ट नहीं किया गया था। पर साल 2023 उनके लिए लकी रहा और उन्हें अमेज़न मिनी टीवी की वेब सीरीज स्कूल फ्रेंड्स में डिम्पल के रोल में और साथ ही Colors tv के Udaariyaan शो में Alia के लीड रोल में ब्रेक मिल गया। इंटरेस्टिंग बात यह है कि Udaariyaan के लिए हजारों लड़कियों ने ऑडिशंस दिए थे और अलीशा के मन में था कि इतना बड़ा पॉपुलर शो है तो कोई उन्हें क्यों कास्ट करेगा, इसलिए उन्होंने ज्यादा मेहनत ना करके घर से ही ऑडिशन रिकॉर्ड करके मेकर्स को भेज दिया। पर उन्हें 3 दिन बाद ही मॉक टेस्ट के लिए चंडीगढ़ आने को बोला गया, जिस पर अलीशा सरप्राइज हो गई थी कि उन्हें कैसे सेलेक्ट कर लिया। और इस बार अलीशा के मन में इस शो में काम करना ही है, ये एक्साइटमेंट आ चुका था।
और वो खुद को शो में काम करती हुई मैनिफेस्ट करने लगी और उन्हें लीड रोल के लिए कास्ट भी कर लिया गया। आज अलीशा कहती है कि पहले तो वो ये एक्टिंग वगैरह कुछ समझ नहीं पाती थी और वो इस एज से पहले से ही एक्टिंग कर रही है जब बच्चे सोच भी नहीं सकते कि लाइफ में क्या करना है। और जब वो मैच्योर हुई तब वो पहले से ही एक्टिंग फील्ड में थी, इसलिए उनकी लाइफ में कभी ऑप्शन भी रहा ही नहीं। और इसका पूरा क्रेडिट वो अपनी माँ को देती है, क्योंकि उनके सालों की मेहनत ही अलीशा के सक्सेस की वजह बनी और उनकी माँ का अपनी बेटी को लीड रोल में देखने का सपना फाइनली पूरा हो गया। वैसे Udaariyaan शो में अलीशा के साथ अदिति भगत और अनुराज चहल भी लीड रोल्स में है। यदि आप उनकी भी लाइफ स्टोरी देखना चाहते हैं तो, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वैसे अलीशा और उनके सिलेक्शन से जुड़ी एक बात ये भी रही कि शो की प्रोड्यूसर सरगुन मेहता को अलीशा को देखते ही उनमें Alia नजर आई थी और इसलिए उन्होंने उन्हें बोल दिया था कि वो जैसी है वैसी ही शो पर रहे। अलीशा का कहना है कि सरगुन मेहता के इसी कॉन्फिडेंस की वजह से वो अपने रोल में जान डाल पाई है। वैसे आपको तीनों एक्टर्स में से कौन सबसे फेवरेट है और किसका रोल ज्यादा पसंद है, कमेंट में जरूर लिखना। और क्या आपको ऐसा लगता है कि अलीशा को आसमा का कैरेक्टर प्ले करना चाहिए था, ये भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। मैं फिर आऊंगी एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि हाँ तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching this video. Stay connected, be happy.